हुआ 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 हु गौड़ बाई मित्र सभी का बहुत बहुत स्वारी तो とस्तों इतना टेकनिकल दिख गया कोशेश करने वालों के हार नहीं होती हिस हमने 6-6 बज liters राये किया आज हमने आठ बेम चालूर नहीं हो शिक्षा के लिए उपियोग में आने वाला लेक्चर बाल विकास और पेडागोजी का पहला पार्डम लेकर आए हैं पूरा वीडियो देखेगा अन्तक देखेगा बहुत मजाने वाला है आज हम आपको वह बाते बताएंगे जिससे आपका डर इस सब्द से बाल विकास शिक करेंगे यह जाद जाद 25 लेक्चर तक भी जा सकता है लेकिन हम आपस समय सफीशेंट है कर लेंगे हम बिल्कुल कर लेंगे तो प्लीज देखिए बिल्कुल बहुत सारे मित्रों ने बहुत जी अब इक वह पूछ पूछिए प्लीज मैं पर लेक्ट्टर कर लूँ लेक्ट करते हैं let's crack it हमारी पूरी की पूरी टीम बिल्कुल सुभम जी संजीव जी अजय जी राजल जी जी और साथ में राम सर चुड़ चुड़ चुके हैं सब लोग दोस्तों आपके त्यारी कराएंगे हम आपके लिए कर आते हैं मर्देश की समस्त पैच्छान तयारी तो लग को छे बजे में old question पर लेकर आऊंगा don't worry घवरानमत बालविकास पैड़ागोजी आज हम बहुत आसन सब्दों में समझेंगे because जब भी आप teacher सिक्छक बनने वाले हैं तो जरूरी नहीं है कि ये subject के वालग ही पढ़े जदि आप एक पिता हैं यदि आप एक समाज में रहते इसके बड़े-बड़े हमारे वस की बात नहीं है लिए रहाँ इतना जरूर आपको पढ़ा देंगे एक समाज में एक सिक्छक के तोर पर एक पिता के तौर पर एक माता के तोर मनुष्य एक सामाजिक कौन सा सामाजिक प्राणी कैसे बनता है यह चीज़ देखेंगे बच्चे के जन्म से देखे म्रत्यू तक पूरी की पूरी विकास प्रिक्या चलती रहती है यह निरंतर चलती है इसको आपको अन तक देखना है इस वीडियो को यह पहला वेक्टर है मा कराएंगे तो लाइक करें शेयर करें हमारे टीम आपका बहुत चाहती है बिलुकुल जितनी मित्र आ चुके हैं जहन भाई सभी के लिए अठारा करवाएंगे एज और आपके लिए सपूर्ट कर सकते के एमपी में कोई टीचर आपने देखा होगा मैं आपके लिए सपूर्ट करता हूं सिक्षकबर्ग एक दो तीन और जितनी भी वेकैंसी ने कर लेवाली सब्सक्राइब करने का सबसे असन तरीका क्या है देखिए अन रिख में लउन्नेंग कर ने रिखर करने के बाद आपको गोल चूष करना एक प्रalth करें लेकिन जोringatot करना है डी टी लाइव जब भी पर्चेसिंग करें पर्चेस तो बात की बात है पहले फ्री क्लास देखो फ्री क्लास का जोए नहीं होगी आपने क्या चूच किया गॉल चूच किया इसके बाद सर्च करेंगे दिनेश प्रताप सिंग ठाकुर टी एचे के यूवार दिनेश ठाकुर भी सर्च कर सकते हैं मेरा फोटो दिख जाएगा मुझे फॉलो कर लिजेगा मेरे अलावा जितनी भी फ्री क्लास है न सबकी सबकी फ्री क्लास मिल जाएंगी आपको तो फ्री क्लास अगर आपको जॉइन करना ह तो बिल्कुर आप दिनेश प्रताप सिंग ठाकुर सर्च करके फॉलो कर लिजे कर लिया फॉलो करने के बादे आपको लगता है कि थेओरी क्लास भी लेनी है वह आपको सीरसली पढ़ना है अच्छे पढ़ना है एक साल की फीस साथ यार दिखा रहा है ये भी नहीं देना ह क्यों क्योंकि यहां पर लगा ना एंटर रैफरल कोड यहां पर लिखेंगे डीटी लाइव प्रकुर्स अगर आप चोटे उम्र के बच्चे है तो दोसाल का कौष दस हजार रुपे में मिल रहा है मात्र रैफरल कोड भाई यूज करना है ठीक है तो चली स्टार्ट करते ह बहुत दिनों से लोग इंतियार कर रहे दिया है चलिए हम समझेंगे कि कोई भी बच्चा जो जन्म लेता है जन्म लेने के पहले विकास पढ़ेंगे और देखो यह जो सबजेक्ट है बिलकुल हुआ मत बनाना आप sentence पढ़ांँगा कि आप जिंद्धी निभूलोगे वह जित्ति लोग बाल विकास पेडागोजी की क्लास आस्ता करें करीए ना भिनने लगेगा और पढ़ने में मजा जरूर आएगा मजा आएगा तो कमेंट बॉक्स नो लिखिएगा ठीक ना चलिए सारी क्लास देखना पूरी क्लास देखना हम जब समझेंगे ना वह चुटकियों में आप साल्व कर सकते हैं ठीक ना तो कोई में तो परिसानी क्रियर मत करना वह या क्लास का टाइम देखिए आज का टाइम तो मिस हो गया था लेकिन मैंने कैसे भी करके क्लास आपके लेकर आया हूँ लेकिन खल से टाइमिंग देख हो बच्चे का जन्म होता है वो म्रत्यू तक मैंने बताये था आपको कि विकास सदत चलता रहता है ये निरंतर प्रिक्रिया कभी रुकने वाली नहीं भले विकास दीमे-धीमे हो या फास्ट हो चलेगा लेकिन होगा जरूर विकास एक जीवन परियंत चलने वाली निरंतर प्रिक्रिया है, ये sentence आपने कई जगा पड़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, विकास की प्रिक्रिया में भालक का शारीरिक, क्रियात्मक, संग्यानात्मक, भाशागत, संवेगात्मक विकास होता है, ये सारे विकास डिफरेंट डिफरेंट तरीके दिखें, बच्चा जब जनम लेता है और उसके वाद बढ़ता है तो उसका शारीर की विकास तो ही होता है साथ मैं क्रिया कलापों में changes आते हैं एक दूसरा उसका ज्ञान बढ़ता है सम्वर्धन बढ़ता तो लॉजिक लगा के कुछ करना सीखता है दो तीसरा भाशा गत मतलब की वो बोलना सीखता है अपने लोकल लेंग्वेज को पहले सीखता है उसके बाद हम जो सिखाते हैं वो सीखता है कोई दिखकत नहीं है सम्वेग आत्म जाने कि वो अपने भाव हसना रोना खिल-खिलाना रियक्ट करना जिसको वह यह बच्चो को में बच्चों को बच्पन की बाते हैं लेकिन अ एज़ा पिता एज़ा ब्राता माता पिता बहन वाई जो भी रिस्तेदार है सब को यह चीज़ समझने चाहिए कि बालक से कैसे बेवार करना है जब बड़ा होता फिर क्या बेवार करना है और उसको पर कई लोग बोलते हैं कि छोटे जो बच्चे नावालिक होते हैं उनको देखें कि क्यों अब क्या है जह जो विकास वह रहा है नहीं सबकह सा सबकह विकास कौन सा है मानसिक शारीरिक बच्चे की विर्दिका क्रंप पड़्द इवामस करता है कि बालक के अंदर अब तक संगटित गुलाउतमक परिवर्तन तथा उसमें आगे उने वाले परिवर्तनों की एक निश्चित संबंद है अजीब लग रहा हुआ सेंटेंस समझोगे तो आसान लगेगा समझना कैसे दिखो पहले हम बताएं बच्चे में सरी विवद्धी कर रहा है और उसका मस्तिस्क मतलब क्रिया कलाब भी विक्सित हो रहा है उसके अंदर भाव हो चाहे वो सरीर का परिवर्तन हो उक्रदोन सही तरीके से द बढ़ेंगे तो तो ठीक है और ऑगर को मिसमेश हो गई परिवरतन आपका दोनों में संबंद जरूरी है अब आपको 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 यह क्या बता दिया देखो संबंद इसलिए है कि कभी आपने इसा नहीं देखा हो कि बच्चा बढ़ता पास जा रहा है उसका दिमाग या सीख नहीं रहा है इनको एक रेशो मतलब होता है एक अनुपात एक अनुपात में दोनों चीजें बढ़नी चाहिए यह संबंद जरूरी है क्रमबद और सुशंगत होना जरूरी है यह जरूरी है अगर ऐसा नहीं होता दिक्कत आती है इसी में अरस्तू जी ने कुछ कहा है अरस्तू जी ने कुछ कहा है नहीं बदन सकता है अरस्तू जी ने क्या लायव नहीं हमंद भार पलीज कभी समय लाइव नहीं मिले बाद में recorded देख लेना वर्थ देख लेना ठीक ना बस 20-25 लेक्षर देखो जिंदी की वर्ग के लिए वर्ग एक वर्ग दो वर्ग तीन कभ विकास बाले विकास खतम अरस्तु के नुसार विकास आंतरिक एवं बाहकारणों के व्यक्ति में परिवर्थन होता है किसी भी व्यक्ति में आंतरिक एवं बाहकारणों से जो भी परिवर्थन है वो विकास है जो भी परिवर्थन है देखो विकास का मतलब यह नहीं है कि विकास उपर ही होगा विकास इसमें विकास नीचे भी हो सकता है यहना कुछ भी चीजे गडबल भी हो सकती है यहना कुछ नहीं है बट क्या है सरीरिक और अंतरिक अपने अंदर की और बाहर याने बाहरी कारणों से जैसे कि भाई वामने जहां जनम लिया जहां जनम लिया उसके पास में आपके मित्र कैसे हैं, आपके बाइबंदू कैसे हैं, आपका परिवार कैसा है, आपकी जगा कैसी है, लोकलिटी कैसी है, शेहर में हैं, कि गाउं में हैं, कहां पर हैं, जो प्रभाव कारक आपके उपर, आपके उपर जो कारण डाल रहे हैं, उससे निश्चि सब्सक्राइब करें लाइफ का टाइम बिल्कु बता दूंगा मेरा बने रहे हैं थमनेल दिख जाएगा कल आठ या नो बजे लाइब रहेगा शाम खुटिके ना आज तोड़ा लाइब डिए कैसा लग रहा है थैंक यू थैंक यू थैंक यू अच्छा बहुत अच्छा बह विकास आत्मक परिवर्तन क्यों पूल रहे हैं हम यह अब हम पढ़ेंगे विकास के अभी लक्षन विकास के लक्षन विकास कैसे देखेगा विकास कैसे देखेगा बिल्डिंग मैंने गी तभी विकास देखा बच्चों में देखना है विकास आत्मक परिवर्तन प्राया विवस्थित और प्रगतिसील और नियमित होते हैं यह वर्ड इसलिए बार बार बोल रहा हूँ विवस्थित प्रगतिसील और विवस्थ नियमित अगर यह नहीं है विवस्थित नहीं है यह प्रगतिसील नहीं है नियमित नहीं विकास तो हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा विकास गड़वर हो जाएगा वही विकृती आजाएगी यहने कि पता जला कि विकास तो हो रहा है लेकिन प्रॉपर वे में नहीं हो रहा है एक चीच तो विकास कभी लटचड़ क्या है सबसे पहला कि विकास प्रगतिशील विवस्थित और नियमित होना चाहिए वही विकास विकास कहलाएगा विकास बहु आयामी होता है बहु आयामी मतलब उसके बहुत सारे चरित्र होते हैं चरित्र मतलब यह कि कभी विकास तीवर होता है कुछ छेत्रों में कभी धीमा हो जाता है कभी बच्चा बहुत अच्छा ग्रोथ कर रहा हुता है एकदम से रुख जाता है कभी बढ़ने लगता है कुछ भी हो सकता है और कुछ छेत्रों में छेत्रों का मतलब यह शारीरिक मानसिक शारीरिक मानसिक, ठिक ना शारीरिक, मानसिक और चाहें तो आप अपने देख लेख़ा हो शक्ति शारी जो भी द्रस्टी, खाना, पीना जो भी है मनुश्म दी होता है न विखास तो किसी चीज में बहू बैर रहे है अग्ला देखो फिला ये वीडियो शेयर करदो मैं भी शेयर कर देता हूं है जी इस लोग जूड़ेंगे और दूस्यू चीज चीज क्या टेलिग्राम जॉइं कर लिया जब भी आटेमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लोगे ना जब भी अनेकेड़ी विला सब्सक्रिप्शन होगे मेरा कूपन कोड़ याद रखना रेफरल कोड़ याद रखना क्या लगाओगे बिकास बहुत लचीला होता है इस सेंडेंस को समझेए विकास बहुत लचीला का मतलब क्या होता है लचीला है हमारा संभेदान लचीला है वं ने सैंग कनी है अक्रत में से अच्छा सुधार प्रतस्त कर सकता है कि यूंव मूला हमने लचीला का मतलब है जिस है पिह झाल पिछी तेखेओ पिछी स्लाइट देखो happy हैद हो तीप्र और मंद विकास कभी भी कैसी भी समय हो सकता है। तक बहुत तरीके से पढ़ता था इसमाता हूं इसके पर अब अपन समझेगा जो भी एक इंट्रोड़क्टरी क्लास है नंबर वन क्लास है पहली क्लास है ये लेकिन सारी क्लास 25 क्लास का समावेश एक दिन में नहीं हो सकता मित्रो अगर आपको कोई कोई बोलता है कि 50 question कर लो 100 question कर लो और आप पास हो जाओगे गलत है समझो चीजों को एक बार समझ दो या जुरुत नहीं बढ़ेगी वो सब करने की आप खुद लोजिक लगा के देखिए बालविकास पेड़ागोजी मनोविज्ञान साथ में हैं अगर आपने इक बार समझ लिया ना तो जब कॉस्चन आथा ना उस कॉस्चन को देखके ही एक बच्चे को अपने एक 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 बच्चा क्लास में गलत होंबर करके लाया अब आप उसको क्या करोगे डांटोगे मारोगे प्यार से समझाओगे क्लास से बाहर कर दोगे कितना असान प्वस्चन है अगर लॉजिकल लिए देखा जाए तो सी आप्सन साई यह प्यार जितना समयों को अत्ता आसान है समझेगा चीज को विकास बहुत ही लचिला होता है बच्चा कभी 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 और जैसा नहीं है एक बच्चे को लेकर में कले एक्जंबल दूँगा डोंट वरी अभी चलते हैं अगला पॉंट देखते हैं विकास आत्मक परिवर्तनों में प अध्यावस्ता में याद दास्त की कमजूरी जी बिलकुल कमेंड में लूगा भैया सर बहुत अच्ची क्लास है मुझे ऐसी क्लास लेनी थी थैंक्यू प्रियात्रेशा फाटी थैंक्यू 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 वह देखो हमारी पूरी टीम आपके लिए मेनत करती हैं आप लोग से बीसाफोर्टन को जाहिए मित्टर आपके हैं वैसप फेस्बुक पर तो हमको अच्छा लगता है अब लोग लाइक करता है जी बिल्कुल चल आगे बढ़ते हैं क्लास कंटीनू करते हैं आराम से पच्चीस तीस क्लास में 25 घंटे जिंदिकी की दे दो बालविकास पेड़ा को जी आराम से निकल जाएगी काय को परसान हो रहा है क क्या होता बच्चा जैसे ही वर्ख तीन आया बालुविकास परने बैठ गये जैसे वर्ख दुन आया बालुवविकास में बैठ गये बहार और उसको ब्हुत अप्र नोर्प के लिए यहे यह रचिने की समझने की कुछ चीज नहीं रचिलो या इसको उम्र क्या बढ़ रही है एज अगर आपकी एज बढ़ रही है तो जरूरी नहीं है कि जो चीज़ा आपकी बच्पन से बढ़ती आई वह में बढ़ती रहें एग्जाम्पल लेलो शीट से पहले शारीरिक शक्ति दूसरा क्या लोगे साहिक शक्ते के बाद क्या लोग latte hm मांसिक सक्ती मांसिक सक्ती इसके बाद अब का हो गया ताकट ताकत और या फिछी अब जैसे से उमर बढ़ती है याद करो once upon a time in Mumbai वो उसका पुलिस वाला पीटता रहता उसको किसको मारता है दे दना दन वो गिनता रहता है एक तो तीन चार पांच और बोलता है क्या गिन रहा है बोलते तो रूख जा अभी अभी तो तू मेरे को मार रहा है जैसे तू बढ़ता जाएका तेरी आकत कम होती है इसे चीज़ें होता है तो यह हो रही है आपर कोई अगला पॉइंट देखो विकासात्मक परिवरतन मात देखो बहुत कोई चीज में चीज में जो कर रहा हूँ अपने विकास आत्मक परिवर्तन मात्तरात्मक एबं गुंआत्मक दोनों होता है मतलब मैश्यों जिसको मेशर मलब इसारे भार सारे एक रहाइट गुण उसके अंदर की प्रिक्रियां नहीं मुल्य लिखा हुआ साफ साफ कर्द का बढ़ना मतलब फिजिकल मात्तरात्मक हो प्रेट वह उलाए बाटी है। कम ज्यादा होता रहता है नहीं ऐसे याँ पर तो विकास आत्मक्परीवर्तण जो हो रहा है आपके सरीर में वह कैसा हो रहा है मालूम आपको पीडिएप मिलेगा सर टेलीग्राम गृप पे मिलेगा डिस्किप्शन बॉक्स में टेलीग्राम गृप दिया हुआ जौन कर लेना ओम शांति बिल्कुल मिलेगा सर ठीक ना लाइक टो भई अच्छा रग रहा हो तो जैसे क्या से बन जाएगा विकास होता है मात्रात्मक उनात्मक दोनों या कोई नहीं ऑफसेन से बन जाते हैं तो एक-एक पॉइंट से बन जाएंगे आपके अराम से ठीक ना चलो आगे बढ़ें कोई दिक्क्त नहीं समझ लोगा ये समझ लोगा जागरुख और खो सकते हैं जैसे एक औसद बच्चा तीन शब्दों के वाक्य तीन वर्स की आयू में ही सीख लेता है लेकिन क्योई कोई बच्चा दो वर्स का उने पर ही एक काम कर लेता है मतलब की मतलब की बच्चा भल एक जगा पर है जन्म लेते हैं जगा पर एक ही एक ही पोधा उने हैं पालता मेग भी हैं बरसते एक से चांद भी है एक किसी रोसनी डालता किस तरह कुल की बढ़ाई काम दे जब किसी में हो बड़ापन की कसर फूल और काटा बहतरीन कवीता है कल पड़के आना ठीक ना पर एंगे तो जरूर नहीं है कि बच्चा एक ही तरीके से कुछ बच्चे ऐसे होते हैं बढ़ते हैं कुछ घटते हैं लेकिन मेंटेन हो जात लोग भी देख रहा हैं विकास के आयाम कौन-कौन से हैं किस किस तरीके से विकास होता है कौन-कौन को पढ़ना है future आफिछर में पहला देखु सारे एक विखास पढ़ाएंगा बन मांसिक विखास सामवेगी विखास खुर्यात्मक विखास वासिव खास सामाजिक विखास कॉस्चन या से वनते हैं देख लो कि यूइए थे देख रहे हैं यह लाइब orbits ने देख रहे हैं गिई को यह नंघेसे सब्सक्राइब लाइक करना है अगे लाइब देखना तो ने करो तो नहीं कर दीने चल के विकास विकास सामवेगिक विकास ठीक ना ओ माई गॉड मैं सौरी मैं भूल गया था मैं वर्ग तीन वर्ग दो के साब से पढ़ाना शुरू कर दिया बच्चे हमारे ट्वेल्थ पास करके आये हैं अभी वो भी ये वीडियो देख रहे होंगे सौरी थोड़ा सा सुलो कराऊंगा बिल्कु यहां पर आपको एक रिपोर्ट कार्ड दिख रहा है इस रिपोर्ट कार्ड को जन्रली डॉक्टर्स करते थे कि यार कला सकता वर्ग एक कांसलिंग कर से चाल हो जाए कि क्यों टेंशन ले रहे हैं कल अपन सब कल भी कल भी सूरज निकलेगा कल भी पंची गाएंगे बट सब तुमको दिखाए देंगे और हम भी नजर आएंगे भी नजर आएंगे ठीक है ना तो कल देखते हैं क्या हो ज़किन नहीं है यह पातता परिक्षा है इस में पातता परिक्षा में जतनी कंडिसेंस अगर आप फुल्फिल कर सकते तो बढ़ दीजी चलो कंटीनू ग्लास कंटीनू लास सॉरी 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 डिस्टर नहीं सारे लिग विकास सारे विकास देखो हमने क्या कपड़ा था फिर दे बूल गया आप लोग सरीक मानसिक सामवेगिक क्रियात्मक बास्चिय सामाजी किया पढ़ना अपने को ठीक ना शाइब विकास यह रेपोर्ट काट देख रहा है यह लेंद्ध यह वेट और यह हैट सर्कम्स्टेंस के बारे में यह डॉक्टर्स का रेपोर्ट काट आपने देखा होगा कि कुछ लोग बोलते हैं कि हमारे को पोशन ज्यादा है को पोशन को बच्चे कैसे कैलकुलेट करते हैं अकॉर्डिंग टूदा एज आयू के आधार पर आयू के आधार पर उसका लेंद्ध यानिकि उसकी लंबाई और उसका वेट कितना होना चाहिए यदि वो नहीं है तो उसके पोशन के टिग्री भी रख देते हैं अब वो कितना को प्रिष्ट क्या मालूम तो देखो यह ऐसे ग्राफ बनते हैं इस ग्राफ को हम डिटेल में समझेंगे एक डो क्लास के बाद आरा में समझेंगे घावरा नामत अब अभी देखो कि सारीरि अनुपात में व्रद्धी इत्यादी इस पश्ट रूप से इन्हें देखा जा सकता है जितना भी आपका सरीर जो दिखता है जो सरीर आपको दिखता है उसमें उंचाई लंबाई चोणाई सारीरिक अनुपात सरीर के अंगों के अनुपात हाथ पैर नाक मुकान सब प्रॉ रहे जाता है यदि आपका कोई नहीं भिखसत हो रहा है तो फिर वह क्या होता दिर दो विकलांग बोलतने विकलांग के डिग्री मेंना सुत्त पॉसिमिलटे होती है तो वह जाते है सरीर का सारे के सारे अंग इस्तिरी और पुरुश के अंगों का एक sequence होता है और उनका एक अनुपाद होता है कि वह उस proper way में बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं तो डॉक्टर इलाज करते हैं और अगर इलाज से भी ठीक नहीं होता है तो फिर उनकी category बदल दी जाती है तो यही है यही है सारे रिक विकास कोड़ाउट किसी को आगे ब वह अपनी आवश्यक्ताओं की पूर्ती में करने में धीरे-धीरे सक्षम हो जाता है कैसे हुआ वह यह यह विकास ही था कि पहले वच्चे को अपने को चम्मच से खाना खिलाना पड़ता था रोटी कर तो खोड़ा तोड़ के देना पड़ता था बट धीरे-धीरे क्या आज की लेकिन प्लीज छोड़के मत जनायर पूरी क्लास देखना क्यूंकि कल फिर से हम थोड़ा सा देखेंगे कोई दिख्कत तो नहीं किसी को जी ठीक है चलो यह सबसे कठिन विशाय लग रहा है जिसे आप पढ़ा रहे हैं यह हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है जी सकसे ना जी मजा रहा है गुरू जी पढ़ने में थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू उसके पहले और भी कोचिंग संस्थानों पढ़ाया है और अभी लगबग मैं दो से तीन कोचिंग संस्थानों में पढ़ाता भी हूं और एक अबनी खुत की संस्थानों से हैं लेकिन तो घबरा है ना बिल्कुल सभी ठीडियोप मिलेगा थाकोर सर का जवाब नहीं भी नहीं सद्धन्यवास सर चलिए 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 इसके बारे में डिसकस करेंगे अभी बढ़ते हैं कि बच्चों की सारेरिक व्रधी एवं विकास के समान्य धाचे से परिचित होकर अध्यापक या जान सकता है कि एक विशेश आउसर पर बच्चे से क्या आशा की जा सकती है शेश वस्था में विरद्धी तेच तरबाले वस्था में धीमी होती है इसके बारे में इसको में नीचे जोड़ देढ़े पहले उपर का पोॉष्ण क्षा करते ऊपर क्या बोला गया? यह बोला गया है कि यह आप एक अध्यापक बनने जा रहे हैं, तो आप बनेगा यह मानलो अध्यापक और अल्दाबेस बन भी जाओ, सब के लिए बताई हैं भईया, अभी से अल्दाबेस्ट, अध्यापक यह जान सके कि कि किसी बच्चे से अगर होगा, example ले लो, कि किसी बच्चे से मैं ने पूचा जो भी पूचा उसका अंसर उस नहीं दिया, तो क्या करें हम, क्या करें हम, या तो हम उसको आगे बढ़े सकते हैं, या उसको समझा सकते हैं, चेरो समझाएंगे, यह सब बोले की समझाएंगे, लेकर अगर एक ख्लास में अपन ने क्या किया 2 प्लस 2 पूछा और बच्चे ने आंसर दे दिया एक ने किता 4 चलो बच्च वागे बढ़ते हैं और अभी आपन देखा होगा एक सलिबस में ना कि 3 अंकों को जोड़ना पांच अंकों को जोड़ना यह आपसे पूछा जाएगा क्योंकि बच्चों को और इसी प्रकार से बच्चों की आयू एज उसका मानसे पर ही डिपेंड़नेट मत हो जाना कि या रदू तो पांस सालका इत्तवरा धिंग हो गया और तिरे को यह नहीं आ रहा नो बाई 5 साल का हो गया क्या उसका मानसिक विगास इस तरका है यह आपको समझना चाहिए दोनों चीजों को समझना पड़ेगा कि किसी विशेश आउसर पर बच्ची की प्रिद्र के रहा क्या होगा आपको पता होना चाहिए और शेश्वस्था मतलब की शिशू काल जग बग ज आस्ता से दीवें दीमा ओना शुरू होती है एक चीज़ समाजिएगा ठीक ना यह बहुत बढ़िया जी कि कॉस्चन के आंसर भी में थोड़े देर से लूँगा बट आप लोग प्लीज पूरा लेक्चर देखी जाएगा ठीक ना चलिए अब कल से लेक्चर साम को आठ आज रहेगा फिलाल तो भी समझ में आ रहा है बट रात को नहीं रहेगा ध्यान रखेगा ठीक ना सब लोग प्लीज टेलीग्राम जॉइन कर लो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं वहां पर भेद दूँगा डिस्क अपडेट स्राम को मिल जाएगा मानसिक विकास यह तो क् किसको बोलेंगे संध्यानात्मक या मानसिक विकास किसी को सोचने समझने की शक्ति या कितना ग्रहन कर पा रहा है एकसेप्टेंस की सक्ति ग्रेप करने की शक्ति मानसिक विकास इतात पर बालक की उन सभी मानसिक योगता समताओं की विरद्धी से है जिसके परड़ाम स्व मानसिक सक्तियों का प्राप्त उप्योग करता है अपनी मानसिक सक्ति का उप्योग करके उन से बाहर निकलने की कटनाई से बाहर निकलने की या किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान खोजने की कोशिश करता है यदि कोई बच्चा उसको कुछ दे तो वो तोड़ रहा रहा है तोड़ना फोड़ना मतलब यह नहीं कि बच्चा कुछ खोल रहा है जही बत्चे को बास Bottle उसको तोड़ेगा पेपर रह यह घाई की बच्चे तो प्रावलम है कहीं नहीं समझे बच्चा अगर आपका नुकसान कर रहा है चीज़े तो फोल रहा है तो सही बात है वह अच्छा कर रहा है वह गलत नहीं कर रहा है क्योंकि यहीं होती है कि वो कुछ कर रहा है समझ रहा है चीजों को नुकसान भी कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं तोड़ रहा है कि आपका कुछ भी नाच तोड़ दे कुछ भी कर दे को दिक्कत कर सकता है कर सकता है कुल मिलाके वो समस्याओं का समाधान धूंड रहा है कि नहीं धूंड र संग्यानात्म के मानसिक विकास सितात पर बालक की उन सभी मानसिक योगता एवं छमताओं की व्रद्धी और विकास से है जिसके प्रणाम सरूप विबिन्य प्रकार की समस्याओं में अपनी मानसिक सक्तियों का प्रयोग करता है मानसिक सक्तियों का उप्योग करता है उनको य आगे बढ़ते हैं जी बिल्कुल जी ग्रेट गुड मांसे के विकास एक और तरीक से आप देख सकते हैं कि बच्चक क्या क्या चीजे कर रहा है या करने कुछ कर रहा है याद कर रहा है तो ठीक है सबसे टफ है कलपना करना इस अभी कलपना नहीं होती है कि पिनार करना मतलब याद करना दूसरा विचार करना तिंक सोच ना नरीकि खुन के लिट उसका समझना चीजीजों को देखना वुद्धी से तरक निकालना समस्या का समधान करना निर्णाय लेना आधी योग anonymousक विकास के फल शरूप ही विख्षित होते हैं वो फाइनली कलपना करना वो हाइपोथेटिकल चीज़ हैं आके बढ़ेंगी टिक ना मत रोग प्लीज लाइक अभी तक नहीं यह तो कर दो यार और शेयर जोगा तो ग्रूप में यह लोग जोड़ जाएंगी जी कि यह लोग तो यह वो सारे तत्य हैं यह सारे पेरामिटर्स हैं जिन पेरामिटर्स जिन मानकों को ध्यान में रखके हम यह देख सकते हैं कि बच्चे का मानसे कशना बदीखेंगे टिक ना को इस यह बढ़ते हैं सब समझाओंगा onba कई घपराना मत कुछ वेग्ञानेक रहे हैं सब एकजाने को की समझने का बताने का सबका तरीका हम आपको बताएंगे जिन प्याजे बूनर ठीक है जिन प्याजेर बूर कौलर ठीक है और भी माले सारे लोग रहे उन्होंने क्या करा है एक्सपैरिमेंट करकी बहुत सारे रच्पी एंध्यक कर रहे हैं, वह संयात्मक विकास को अपने अपने सिद्धान्त प्रस्तुत किये हैं प्याजे के अनुसार किसके अनुसार जिन प्याजे के अनुसार संग्यानात्मक विकास की चार अवस्थाएं होती हैं ध्यान कर लो, नोट कर लो यह पेन कॉपी लेके बैठा करो मेरे साथ क्या करेंगा अप लोग पैन कॉपी लेके बैठेंगे कल से पैन कॉपी लेके बैठेंगे बिल्कुल संग्यानात्मक विकास की चार अवस्थाएं होती हैं समवेदात्मक गामक अवस्था संवेदात्मक गामक अवस्था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था मूर्थ संक्रियात्मक अवस्था और अगली है फाइनली आपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ठीक ना इन चारों को आप देख लो एक बार समझ लो समझ लो किसके अनुसार पियाजे के अनुसार संग्यानात्मक संग्यानात्मक विकास की चार अवस्ताएं होती है बच्चे के ज्यान के बढ़ने के लिए ज्यान सीखने की ज्यान को बढ़ावा देने की संग्यानात्मक जो विकास होता है ज्ञान के पढ़ने का विकास होता है वो चार वस्थाएं होती है ज्यना आगे पढ़ते हैं सम्वेक को भाव भी बोलते हैं जी बहुत बढ़िया रवी जो भी जी बहुत हर मित्रों को पहले से पता है तो अच्छा है और बच्चों को बताएं इनकरेज करें और हमारी लेक्चर को प्लीज लाईक और शेयर गज़ों रहे वही यह ठीक ना लाइको शेयर जाओ करना वहीं वित्रों को पहुचाना संवेक जिसे भाव भी कहा जाता है इसका अरत होता है एसी अवस्था जो व्यक्ति के ब्यावहार को प्रभावित करती है जैसे भय क्रोध ध्रणा आश्चार इसने खुशी इत्याति अब देखो होता है कि किसी भी प्रकार का आवेग डिसित भीरिकार का रियक्शन किसी प्रकार का उसको अनुभाव से आपके चेहरे पर आपकी की में कुछ प्रिस्तिर क्या होती वह भाव बन जाती है और इन भाव में भैल क्रोध ग्रणा आश्चरिय स्ने खुशी और वह सारे होते हैं उन सब को देखेंगे आप तो बालक में आयू बनने के साथ साथ इन संबेगों का विकास होना सुरू हो जाता है ठीक न इस टार्टिं क्वेशन बनाऊंगा एमसी क्यूज भी करवाऊंगा मैंने बता दिया है एमसी क्यूज कराऊंगा बड़ फिर देखेंगे और बस वर्ग 3 के पहले सब पर तीन के पेपर आने के कम से कम 15 से 20 दिन पहले हम तूरा स्लेवास कंप्लेट कर लेंगे हमारे हिंदी का भी हो जाए परियावड भी हो जाएगा बालविकास भी हो जाएगा सब कुछ हो जाएगा और फिर हम 15 दिन में रिविजन करेंगे और उसके पहले हमारी जिम्मेदारी भी है अटरा साल करवाने के लिए आंदूलन करने के लिए रखवा ऑफी क्या अपन बनवाया है क्यूंकि पहले भी अटरा साल थी तो अभी ख़र प्यूशिबल है तो मैं करवा दूँगा उसके लिए हम साथ बज़े जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहा है लाइब या लाइब नहीं है 7 पीम पर डेली मेरा एक सेशन रहता है जिसमें अपर interaction करते हैं आंदोलन के बारे में बच्चों को क्या करना है कोई आपकी समस्या हो समाधान के बारे में कोई फरजी नीज फैला रहा है तो उसके बारे में क्या नोटिफिकेशन आ सकता है कौन सा नहीं आ सकता है सब हम बात करते हैं साथ बज़े शाम को डेली हो गया हो गया हो गया हो गया इस संभे की वाग में एक चीज़ और समय लीजिए जन्म से ही सिसू का संवेग आत्मक विकास या वियोहार आरंभ हो जाता है चैमा की आयू में शिशू में भय एवं क्रोध का मलब रियक्सन आपको दिखने मिल जाएगा भय और क्रोध का विकास हो जाता है यानिक उसको एकदम से जोर से ताली बजाओ चुटकी बजाओ चिल्ला दो होड़न बजाओ काम जाएगा बच्छा भाय होता है क्रोध यानिक थोड़ा था हाँ नात्मा पट करना कम होता है लटी रिविट होना सुरू हो जाता है इस व्यज्ञानों को बताया है तो हम आपक प्रेम प्रसंग लड़का लड़की वाला प्यार नहीं है यह प्रेम जो है यह माता-पिता हो सकता है भाई-बेन हो सकता है चाचा-चाची दाई-मा आसपास जो लोग भी उसके एक साल वन यह पर एक साल तक जो भी पीपल स्टरच में होंगे पड़ोसी भी हो सकते हैं रि प्रेम और उल्लास एक वर्स के बाद तो क्वेश्चना बन जाते हैं देखना यह सोच नहीं है छे माई की आयू में कौन से समवे की वागव विकास होता है बाइक रोध बन गया ना क्वेश्चन बनते हैं है ना हर एक स्लाइड इंपोर्टेंट है हर एक स्लाइड आप बच्चा को जो खाता होगा ना वो किसी और बच्चे को देखे देखो इसके लाइन लगेगा घुस्सा हो जाएगा अरे इसको क्यूं दे दिया तो डेल वर्स के बाद इर्श्या प्रेम उल्लास खुशी दो वर्स की आयू में प्रशन्नता आनंद क्रोद गिर्णा आ आएंगे सर रेग्लर कंश्या रहेगी साम को आठ बजे या नौ बजे तो सात की क्लिटेंड कर लेना मेरी साथ पीम सेवें पिम डेली आता हुँ हूं तब मैं आपको सब कुछ बता दिया करूंगा कब क्या बढा रहा हूं ठीक ना डॉन्ट वरी जबाव मत बिलकु मिलु होने लगता है सभी संवेगों का सभी संभागों मतलब सभी जगा का मलब सभी भावों का कभी कभार देखो यहां गला बैठ रहा हो तुमको बढ़ा रहा है समस्या समझो चीजों को यार लाइक करते जाना लाइक टोक दो एक लाइक टोक दो और हाँ अनकेडमी प्लस एप्लिकेशन है अनकेडमी लर्नेंग डाउनलोड उम्मीदे कर ली होगी नहीं करिए तो कर लो अनकेडमी डाउनलोड करने के बाद दिनेश प्रताप सिंग ठाकुर दिनेश ठाकुर मुझे सर्च करना फोटो मिल जाएगी फॉलो कर लेना वहां पर हम आपको फ्री क्लास प्रवाइड करा रहा है और अगर पेड लेते हैं क्या लेते हैं पेड क्लास अगर आप वहां ल लग से पूरा कॉर्स है वर्गतीन की तैयारी भी वहां से हो जाएगी अगर आप जरू नहीं कि मिलें टेट ले लो आप जिसको केबल टीचर बनना है ना वो टेट का सब्सक्रिप्शन ले लो बड़ रेफरल को यहीं लगाना डिटी लाइव हो जाएगा आपका डिसकाउ शमताओं और योगताओं का विकास अब व्यक्ति की जगाँ में पूरा आदरी में समझ लेना यह बालक की बात चल रही है बच्चा काम करना कैसे सीखता है चीजों को पकड़ना छोड़ना ठीक है उसको टच करना किसको टच करना किसको नहीं करना यह धीरे धीरे जो विक् है तो अपने गुरूप में शेयर कर दो यह वाटसेप फेस्बुक ट्विटर जहां पर भी उखर दो यार ठीक ना डन है गुट ग्रेट रादी रादी वाई आई में निव देली भी आई अलोबर इंडिया के लिए यह सेशन काम का है जरूर नहीं है कि आप एमपीटेट ह के लावा इंडिया में जूब शीजेट होता है कि इसके कारण क्रियात्मक्त विकास के कारण इसके कारन बालब को आत्म विश्वास अर्जित करने में भी सहायता मिलती है बिल्कुल आत्म विश्वास आता है देखो भी हम ने देखा कि एक छोड़ा बच्चा है मानलो 2-3- साथ महीं नेगा एक साल लगा वो पलंग से नीचे उतरने ही कोईस्स कर रहा है बड़ जब तो जमीन पाउं में टच नहीं हो रही न वो चिलाने लगता है कि मैं उतर और आप अचीव हो जाता है वो चीज तो आत्म निर्वरता आ जाती है तो इसके कान क्रियात्मक विकास अगर होता ना बच्चे में तो क्या होता आत्म निर्वरता आत्मिस्वास आती है परियाप्त क्रियात्मक विकास के भाव में बालक में बिविन प्रकार के कोशलों के व आपका को उसका कवालब मेंगा प्रादिक्रण तो कॉसेल में कही ने कहीं बाता पहुंचती और और degli मुबाइल सब चीखते हैं मुबाइल जलाना से ग्याइक को नहीं बन रहा है तो वो कोशन विकास है चलिए आगे बढ़ें क्रियात्मक विकास के श्वरूप एवं उसकी प्रिक्रिया ग्यान होना सिक्षकों के लिए आवश्यक है और आप एक सिक्षक बनने जा रहे हैं यह क होगा कि कोई बच्चा लिख रहा है लिख रहा है और उसके आड़े ट्रे अक्षर बन रहे हैं तारे जमीन पर उल्टे अक्षर बना रहा है सीधे बना रहा है तो कुछ तो बीमारी क्रिस्ट होते हैं बट सभी बच्चे ऐसे नहीं है वह एक मूवी थी उसमें बीमार बच कम जोर है जिसको आपको शूर को जो भी देख रहा है आपको ठीक ता होती है लिखा भी है देख सकते हैं आप लोग बिल्कुल जी बिल्कुल थेंक्यू सर थेंक्यू बेरी मच्छ भी घवई है जो ने भी लाइक कर दिया क्या बात है थेंक्यू जिन नहीं किया कर दो यार थोड़ा सा कर दो एफर्ट आप भी लगा दो मेरे लिए ठीक ना चलो आगे बढ़ते हैं भाशाई रिकास भाशाई यहने बोलने की देखिए अभी हम संचिप्त संचिप्त लेकिन वेरी वेरी आई एमपी टॉपिक पर रहे हैं कोई भी आपका मित्र कोई भी आपका पड़ोसी कोई भी आपक जरूरी है ठिक ना कि बालकों की जगा पर बालक बालीक काओं या बच्चों बच्चों पर जो अत्याचार होते हैं ना अत्याचार वो इसी वजह से होते हैं उनको पते ही नहीं है कि यार क्या है एक बच्चा आठ दस बारा साल तक इतना कोमल और इतना लचीला होता है उसको जैसा संजाओ के वैसा सीखेगा उसको जैसा माहुल दोगा वैसा बिगड़ेगा सुधरेगा सब कुछ होगा तो यह बात उन अनपड़ लोगों को नहीं पता होती है जो इस तरी के अत्याचार करते हैं अगर आप मेरे बात सहमत है तो लाइटों को बच्चों पर अत्याचार कब रोकेगा जब वो यह चीज समझेंगे कि बच्चे का विकास असान नहीं है जो आप बोलोगे वही मानेगा नहीं वो जिद्ध भी कर सकता है वो गलत रास्ते पर है के अधाले स्टेत शिक्राइव कसवेगना है वहासा के विकास को एक प्रकार का संभेग्या संभ्या अत्मक Бभावात्मक विख करना सफ्की बोलना चिढ़ना चिलना दी में वोल strengthening यह सब एक बोलना के व्भावना के अंदर कताथा तो पाराई को स्चैन यहां से बनता है कि भावात्मक विकास कौन से विकास है तो भावाताई विकास उसके अंतर गद आता है ठीक ना बन जाएगा जी मेरी क्लास जितने लोग भी पूछ रहे हैं जो लोग लेट चुरे हैं मेरी क्लास साम को 8 बजे के आसपास रहती है आठ बजे या नो बजे रहेगी कल से टाम एक फिक्स हो जाएगा आज तो क्या है कि मैंने पहली लेक्चर लेना था मैं बहुत ट्राय किया विया तीन बार छे बजे आठ बजे नो बजे पर मेरी क्लास हमें साम मिस हो गई गड़वल हो गई हमाई बच्चों ने क्लास देखी आठ बात में नीचे लेको कमेंड बॉक्स में जी मंज आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि अगर जी कमेंड कर सब्सक्राइब या बजित इतने साल लोग देख रहे हैं आर चार सो के असपास जी बाकी क्लास के लिए घबरा क्यों रहा हैं सर आप लोग मैं हूना यार वादा किया जो निभाना पड़ेगा जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा आप सबीको जॉब दिलाना पड़ेगा दिलाना पड़ेगा बिल्गुल सबको सबको जॉब दिलाना है यह हमारे अनेकेडमीक का मूल मंत्र है लगा दो बढ़े आंगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े आगे चलाू भासा के माध्यम से बालक अपने मन के भावें विचारों को एक दूसरे के सामने रखता है बिलकुल विचारों को रखने के लिए सबसे पहला काम क्या होता है भासा यह तो बोलते हैं विचारों को एवं दूसरे भावों के विचारों को भावनाओं को समझते भी हैं यह तो बहुत सिंपल इस चीज़ेस में कोई बड़ी बात भी नहीं है सब को मालूम है जिबल को थैंक यू भी है थैंक यू भाई थैंक यू वेरी मच अज खोड़के मज़ना भाई जित्ते लोग भी देख रहे हैं क्योंकि आज की क्लास लेट है लेकिन आपके काम भी बहुत है और कभी भी काम आएगी जिंदगी में प्लीज शेयर भी करें अपने मित्रों को भासाई ज्यान के अंतरगत बोल कर विचारों को इसपश्ट करना बोल कर संकेत के माध्यम से अपनी बात रखना लिख कर अपनी बातों को रखना इत्यादी भी सम्मलित किया जा सकता है जरुनिया की भासा का मतलब केवल हो केवल बोलना ही होता है लिख कर भी भासा समझाई जा सकती है एक्स करते हैं पहले इसारों में बच्चे बात करते सबसकार नहीं होती मा- भा-फा पामा तो भई यह करने अपने को है जितने लोग भी देख रहे हैं वीडिओ को टेलिग्राम ग्रूप की लिंक डिसकेशन में है, टेलिग्राम डाउलोड करो, मेरा नोटिफिकेशन वहाँ पर आ जाएगा, पीडिया भी वहीं मिलेगी, आपको डालोरी, ठीक ना, चलिए, आगे बढ़ते हैं, बालक, छे माहा से एक वर्स के बीच कुछ सब्दों को समझन ऐभासा 이, यह भी कर रहा है, रहे वैं माहां कि बाद, कुछ बोलने को इस करता है, एक वर्स की बाद कुछ सब्दों को समझना, बोलने लगता है, तीन वर्स की वर्स्ता में बीच चोटे चोटे वाक्यों को भी बोलने लगता है, हाला कि ये चीज कभी-कभी डिवर्स या दो वर्स, दो वर्स से भी चाले हो जाती है, कुछ-कुछ बोलना, कुछ छोटे से वक्ख, आजा, चले जा, बैठ जा, उड़ जा, एक common word, आ, जा, मा, मामा, पापा तो ठीक है, ये से कुछ word सीखने लगता है, ठीक ना, डन भई, ओके, डन, तो तीन वर्स की अवस्था में, वह एक कुछ छोड़े वाक्यों को बोलना लगता है, पंदरा वर्स से सोला वर्स के बीच, काभी सब्दों की समझ विक्षित हो जाती है, अब ये हाँ तक क्यों पहुँचे, यहाँ पर एक बहुत बड़ी स देखेंगे, बट तीन वर्स की आयो में कुछ वाक्यों को बोलता है, चार वर्स, पांच वर्स से वो दीरे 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 भासा ही विकास होता है, कुछ सब्दों को समझाओंगा में इसको, सब बढ़ाओंगा, डॉन बरी, जिसमें कि कि कितने सब्द की डिक्षिनरी एक वर हिंदुस्तान का होगा तो हिंदी और इंग्लेंड का होगा तो अंगरेजी, अमेरिका का हो तो अंगरेजी, जहां का भी होगा, लोकल लेंग्वेज के भासा के सारे सब्द सीख जाता है, पंदरा से सोला साल तक, ठीक ना, ग्रेट, ठैंक यू यह लाइक करने वालो धन्न कर दो, चल्ड, ठीक ना, डन है, कोई रिकत नहीं, यह कोश्चन यहां से बनते हैं, यह कोई भी स्लाइड हैं सी नहीं है, जहां से बनेंगे, कोश्चन बनेंगे सब जगा से, लेकिन एक बार समझ लो, जिन्दगी बनना ही, समझ लो, समझाने का तरीका अच्छा लग रहा कोश्चन ब्रद्धी होगी, इसकिल चाहे सन्यानात्मक हो, चाहे भासात्मक हो, विकास कोई भी हो, सब में कोश्चन ब्रद्धी होती है, तो इसमें तो कोई डाउटी नहीं है, कोई दिकत नहीं, अब चलते हैं सामाजिक विकास की तरब, सामाजिक विकास का शाब्दे कर नानी हैं अगर हम देखें कई वर्षों पहले जो हमारी उत्पत्ती हुई थी तो चाहे जीव जन्तु हों चाहे मनुष्य हो चाहे कोई सीखा रहना सीखा फिर उसने अपना विकास करना सीखा तो समाज के अंतरगत रहकर बिभिन्य पहलों को सीखना अर्थात समूहों की इस्तर पर परंपराओं परंपरा इस इन्वर्श्टी की परंपरा है कि कोई छोड़के नहीं जाएगा पूरा वीडियो देखकर जाएगा या वरेती रिवाजो उनकूल छयम को ढालना उनक आपने मेल जोल परंपरिक्सायोगा कि वालना को आत्मसाथ करमाजिक होता है अनपरा अनपरा यादा कि अनपरा था वो अनपरा था उस मूवी का नाम था चुपके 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 अनपरा अनपरा प्रीतिरावद नमस्कार जी चलो गई मेल जोल अब यहां पर क्या होता है कि सामाजिक तो एक सब कुछ अच्छा होता है मेल जोल पारम पर एक भाव जहां से यहां पर उल्टा करना शुरू किया तो यहां पर क्या लग जाएगा तक्त्व। यह संधी肥्थ वे प्रकास जी रोज का लाइब का टाइम बार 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 बता चुका हूं मैं बट लिख देता हूं अभी मुझे लग रहा है आठ बजे तो रहेगी शाम को डेली नहीं तो नो बजे आठ से नो बजे का सपास रहेगी आपको पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा डूंट वरी सु सब्सक्राइब होगा समाज के अंतरगत ही चरित्र निर्माण तथा जीवन संबंदित व्याहर इंग गुणों इत्यादी का विकास भी होता है अब यसली समाजब कर सकते हैं अपन सब्सक्राइब विकास होता है बालकों की विकास की प्रथम पाट साला परिवार को माना गया है परिवार बालक के प्रथम पाट साला है वो सब को पता है तत पस्चा समाज को एक दूसरे के संपर्क में आने से समाजी की करण प्रिक्रिया शुरू हो जाती है एक बच्चा जब जन्म लेता है तो अपने माता पिता के साथ रहता है ठीक है एक बच्चा माता पिता के साथ रहता है पर धीरे धीरे दूसरे बच्चे दूसरे व्यक्तियों से मिलता है और धीरे धीरे एक समू का निर्माण होता है और ये समू जो है ये समू एक समाज का निर्माण कर लेता है कोई बात कदणी बहुत बड़ी है हमारे मित्राज बहुत खुश है अच्छा लगा मुझे इस class का एक्च्छली क्या है कि बहुत दिनों से इंधियार था तो आज मैं उसको इंधियार खतम करना ही कोशिश करी क्योंकि आद दिन में दो बार class मिस हुई है मेरी मैं मिस क्या हो सामाजी की करण सामाजी की करण समाजी करण से बालकों का जुड़ाओ व्यापक हो जाता है संबंदों के दारहें में विरधी अर्थात माता-पिता-भाई-बैन के अत्रिक्त दोस्त मित्रों से जुड़ने लगता है अभी मैंने एक्जांबल वही दिया था पिछली स्लाइड पर आपको दिख रहा होगा ये माता-पिता से जुड़ने लगता है वो ता क्या है देखो अगर आप इसी बच्चे को जन्म होता है एक-दो साल का बच्चा होता है और उसको किसी कमरे में बंद कर दो तो वो शोशे ना बंद करें बच्चों को एक दूसरे से मिलवाएं बाहर घुमाएं ऐसा ना करें ठीक न तो यह वोई चीज है सामाज़क विकास के माध्यम से बालकों में सांस्कृतिक धार्मिक तता सामुदायक भावना उत्पन होती है इस चीज को हम पढ़ेंगे डेटल में बाद मे लेकिन समझो चीजों को कि जब बच्चा अपने आसपास की लोगों को पास जाता है देखो संस्कृतिक वो क्या सीखता है कि हम कैसे पूजा करते हैं हम कैसे नमाज पढ़ते हैं कि हम कैसे चर्च जाते हैं ठीक है वो धार्मिक भी होता है संस्कृतिक मतलब कि हम कौन से होल संसक्रती कैसे सीखेगा संसक्रती सीखना मतलब समाजग विकास धार्मिक डवलोप्मेंट एक सामाजिक विक सामाजिक विकास हैं ? concaten ये बालकिय के मन में आत्मसमान होता न इसने बाती नहीं करी होता है आत्मसम्मान मैं तो क्या होता है? आतमसम्मान तो क्या बन जाता है वो इगो MP4 करेंद में कंड़ा होता है इससा क्लती है ओपर स्वाविमान की विकास के अंतरगाता है सामाजिक या पिर आपका सारे मांसिक सामाजिक आएगा ठीके ना बालक समाज के माध्यम से ही अपने आधर्स व्यक्तियों को कचैन करता है तथा कुछ बनने की प्रेणडाम उनसे लेता है आधर्स व्यक्ति मेरा इडिल कोन मेरा अब्डल कुछ अब्डुलक्राम कियो स्ब्ना क्यों उसने के क्या देखे उसको काम उनके तरीके और उसको इडोप ticking और आप्ट करते हैं तो सामाजिक विकास होता है विकास होता है तो यह बन जाता है आधर्स व्क्ति यहीं से चुनते हैं तो एक बच्चा अपना आधर्स व्क्ति किस विकास के ताहित चुनता है सामाजिक सारीरिक या आर्थिक या धार्मिक तो सामाजिक कॉस्चन से बन थे लाइक करेंगे जो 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 जा रहा है लाइक कर दो भाई क्योंकि बस खतम होने वाला सेशन अपना एक लाइक कर देना हो गया है जितने भी लोग है एक दो मिट बास सुन ले ना जो भी लाइव देख रहे हैं जितने भी वेरी मित्र हैं MPPSC व्यापम का सब्सक्रिप्शन जितने जलती हैं ले लो फीज बढ़ सकती है अगर आपने अनकेडमी के सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो लो कैसे लेना है अनकेडमी की लर्निंग डाउनलोड कर लो मेरा नाम दिनेश परताब सिंग ठाक और सर्च करके फॉलो कर लो जै इन दौर जैसी बड़ी कोचिंग में नहीं आ सकते इन दौर में आके नहीं पढ़ सकते जो बच्चे गाउं से सहर नहीं आ सकते उनके लिए बिल्कुल डीटी लाइव रेफ्रेल कोड आप यूज करें अब यह कब लगाना देखो यह इंपोरेंट है पूरे जब भी पेमे सुबह से लेगे राद तक 24 जब मर्जी तब प्लीज जब भी लगाना डीटी लाइव ही लगाना क्या लगाना सुर्य जे डीटी लाइव रेफ्रेल कोड यूज करना भी है दो साल का कोर्स अगर आपको लगता है कि अब लंबा सपना है बड़ा गोल है छोटी उमरे आपक सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें थोड़ी बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं जी रभी कुमार जी पन बात में डिसकस करते हैं इस चीज को अलग से कहीं और थैंक्यू सार नाइस सेशन लेकिन प्लीज वीडियो को शेयर जरू कर दोई है इसकी टेलिग्राम ग्रूप में पीडियाप बेज दूँगा मैं बिल्कु बेज दूँगा मैं कि सबखें पोस्ट आने वाली है सर बालवगास के लिए हमें बुक की जरूद है जिसको बूक से पढ़ना वो तो पढ़ना ही है बहुत सारी कमपनी घ्याती है आपकी बहुत सारी कमपनी के बूच आती है उसके लिए मैं सजेस्टन दूँगा कि आप आराम से देखके बैसे दो लेकर फिर भी को दिक्कत नहीं है शॉरी एंस याटी नहीं नहीं लंबा पड़ा जाएगा कामकाच जी एंस याटी सॉरी कोई बुक आपको लेना हो ना तो आप लेलो कोई भी रेफ्रेंस बुक लेलो आप CTT की लेलो चलेगी थैंक्यू नमस्कार सभी के लिए धन्यवाद भाई या प्लीज वीडियो को शेयर करते हैं ठीक है थैंक्यू लाइक कर दो देखे 18 जिसको अठाण एज करवानी है बिक्रम सिंढग जिकल बोपाल जा रहा है जो भी जा सकता भी बोपाल चले जाओ और वहां पर आप बाल यह अपने सिक्छा मंत्री जी को एक ज्यापन देखाना आना आपको एक देखाना दो जगाव सिक्षा मंत्री के पास और अगर कुछ हो जाए तो मुझे जरू बता देना वाट्सेप पर प्लीज मैं कर दूँगा ठीक ना जी सबस्क्रिप्शन लेना हो ना ले रोगी हो सके साथ सब्सक्रिप्स现在 समझनी पा रहें पहरी तरह समझ जरते हैं क्रिक ले सकते हो कैसे ले सकते हो आपको क्या करना है यह तो यह क्या करना है अपने मोभाइल एंपलिकेशन और यह यार रुकचा कि के बाद इसको कर लिया install करंट करके choose goal goal चूष करना है आपको गोल क्या है फो मारा कहल गॉल कम कीश्ष गोल को आपको नहीं करना करना है और जो भच्य गर्ना जाते हैं तो सीटीय खुआ कि करें आप सीट थैट का सकते सब्सक्राइब करने के बाद मेरा नाम सर्च करना दिनेश परताप सिंग ठाकुर यहीं मिलेगा आपको अपको इसके अलावा अब सब्सक्राइब करना चैनल लेगा यहां यूट्यूबर अपको करना है ठीक है डटन चलिए अच्छा लगाओ का उम्मीद है आप सभी को मेरा सेशन प्लीज वीडियो को शेयर जरू करिएगा नंबर हम याद शेयर नहीं कर सकते हैं रिस्ट्रिक्शन है सर कई और से नंबर जोगालों मिल जाएगा आराम से आपको अराम से थोला सा मेहनत करो बिलकुम मिल जाएगा मिल जाएगा अब अब यहाँ प्लीज जाएगा अब पर नोटिफिकर्शन पहुंचा दूंगा मैं पीडिया भी पहुंचा हूँगा ठीक ना कोई जिक्कर नहीं जी इना इस वाले अभी मत पूछा कि ना इस वाले का पता चल जाएगा एक दो दिन में मेरे बंदे जाएंगे वोपाल अभी उने में कोई जिक्र नहीं किया है क कि उसमें अभी तक लिखी नहीं है उसमें सर बट मैं प्रयास यहीं जा रही है कि सब इलिजिवल हो जाएं सबी का सम्मान हो ठीक ना राजपूच जी न सही बोला ऐसे कोई करता अभी तक तो हो जाता आपका काम राजपूच जी पुरसोत्तम राजपूच जी जी थैंक्यू बेरी मच वीडियो शेयर कर दो लाइक कर दो और फिर मिलेंगे अगले सेजन में तब तक लिए धन्यवाद थैंक्यू थैंक्यू बाइस जय हिंद जय वारत मिलते नेक्ट वीडियों तब तक लिए धन्यवाद